हेलो स्टूडेंट, तो अब तक हमने छः मार्क्स वाले क्वेश्चन किए थे। आज की जो वीडियो है इसमें हम फोर मार्क्स वाले क्वेश्चंस करेंगे। तो मैंने इस वीडियो में दो क्वेश्चंस लिए हैं, दो दो क्वेश्चन करके मतलब पूरी एक सीरीज चलाएंगे और फिर धीरे धीरे हम सभी क्वेश्चंस को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका कि The South Asian experience of democracy has expanded the global imagination of democracy. देखिए, जो साउथ एशिया में अगर आप कंट्री देखते हैं, आठ जो कंट्री पड़ती है आपकी, यहाँ पर सभी में क्या आपको democracy है। तो इसकी वजह से क्या है कि democracy का विस्तार हुआ है, मतलब कि बाकी देशों के सामने एक मिसाल तय हुई है कि इन देशों में अगर democracy रह सकती तो हमारे यहाँ क्यों नहीं। तो इसी को बस एक्सप्लेन करना है। तो इसको एग्जा-, मतलब एक्सप्लेन करने के हमारे पास दो एग्जाम्पल देंगे हम। एक तो आपको देना है India का एग्जाम्पल और एक आपको देना है Nepal का। ठीक है, India जो है आपका, India जो है पूरे विश्व में लार्जेस्ट democratic कंट्री है। ठीक है, क्योंकि ये एक ऐसा देश है जिस देश में मतलब इतनी ज़्यादा जनसंख्या होने के बावजूद भी यहाँ पर क्या देखने को मिलता है, यहाँ पर democracy देखने को मिलती है। यहाँ पर के लोग जो, जो लोग हैं वो सपोर्ट करते हैं democracy को, यानी कि democracy को अच्छा मानते हैं, चाहे वो अमीर हो या फिर वो गरीब हो, सबकी अपनी अपनी एक अच्छी आइडियोलॉजी है या फिर वो democracy को पॉजिटिव वे में देखते हैं और उस तरीके से अपने देश को आगे चलाने का काम करते हैं। ठीक है, उसी तरीके से मान लीजिए अगर आप साउथ एशिया में बात करते हैं तो अगर आप पाकिस्तान की कहानी जानते होंगे कि पहले, पहले पाकिस्तान में क्या था, मिलिट्री सिस्टम था, बाद में democracy आ गया, तो अभी भी वहाँ पर democracy है। ठीक इसी प्रकार से आपका जो बांग्लादेश है, यहाँ पर भी पहले क्या था आपका, ये मिलिट्री सिस्टम था, लेकिन बाद में वहाँ पर भी democracy आ गया। ये आपका Nepal जो है, Nepal की भी कहानी है कि यहाँ पे भी राजा ज्ञानेंद्र थे, उनके बाद क्या हो गया, वहाँ पे भी democracy आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन, बस इस क्वेश्चन में हमें ये करना है कि हमें एक्सप्लेन करना है कि जो साउथ एशिया में जो कंट्रीज पड़ती हैं वहाँ पर किस तरीके से democracy काम करती है, यहाँ क्या क्या लोगों की आइडियोलॉजी है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा बस घुमा के आ सकता है अगर आएगा तो, लेकिन आपको बताना बस इसमें यही है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका कि हाईलाइट द सेलेंट फीचर, यानी कि आपको ऐसे फीचर्स बताने हैं जो इंडो Israel रिलेशन को बताते हैं, यानी कि अभी के समय में India और Israel जो दो देश हैं आपके, इनके बीच के रिलेशनशिप को बताना है। तो हमेशा एक बात ध्यान रखना मेरी कि कभी भी अगर India का रिलेशन Russia के साथ पूछ ले, अमेरिका के साथ पूछ ले, या फिर किसी भी देश के साथ पूछ ले, कोई सा भी रिलेशन, तो आपको ये चार बातें लिख देनी है। क्या लिखनी है, देखिए पहला लिखना आपको defense पार्टनर, यानी कि मान लीजिए इसमें Israel का पूछा गया तो इसमें क्या लिखा मैंने कि Israel is the second most important defence partner of India after Russia. ठीक है, तो Russia के बाद जो अगर दूसरा अगर हमारा कोई इंपॉर्टेंट defense पार्टनर है तो वो क्या आपका Israel है। तो ऐसे ही मान लीजिए क्वेश्चन में अगर आपका आ जाता है कि चाइना और India के रिलेशन बताओ, चाइना, चाइना और सॉरी India और यूएसए का रिलेशन बताओ, तो आपको सब में क्या करना है, सेम ही बातें लिखनी है, क्योंकि मतलब सभी देशों के जो रिलेशन होते हैं ना वो सेम ही होते हैं। ठीक है, इसके अलावा मान लीजिए Israel में एक और चीज़ लिखी यहाँ पे कि the two nation have started cooperation in various field like cultural exchange, security and defence and contempt, counterterrorism, counterterrorism, space research, water, energy and agriculture development, यानी कि इन सभी चीज़ों पे, security पे, defense पे, स्पेस पे, वाटर पे, energy पे, agriculture पे, जितना भी विकास वगैरह है दोनों देश मिलकर करते रहते हैं। ठीक है, इसके अलावा क्या यहाँ पे कि इन्होंने जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे लिखे centre of excellence that Israel has open up cooperation in field of agriculture, यानी कि जो मान लीजिए हमारे यहाँ की खेती व्यवस्था है इसमें भी हमारा जो Israel है इसने बहुत साथ दिया है। आपको पता ही होगा कि Israel जो आपका देश है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल देशों में आता है, बहुत ज़्यादा है, बहुत छोटा सा लेकिन सबसे ज़्यादा पावरफुल देशों में आता है। तो सोचिए इसकी और India की अगर दोस्ती हो तो India भी एक तरीके से पावरफुल हो जाएगा, ठीक है। तो यही सब आपको इसमें बातें बतानी है। ऐसी यहाँ पे लिख रखा है Water Harvesting का लिख रखा है कि water harvesting is also an area where Israel stand out as a unique partner of India, यानी कि यहाँ पे पानी को लेकर के पानी बचाते हैं, जो हम इसमें भी दोनों देश मिलकर काम करते हैं, टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए काम करते हैं, प्रदूषण को ख़त्म करने के लिए काम करते हैं, security बढ़ाते हैं दोनों देश आपस में मिलके। तो ऐसा क्वेश्चन है आपका ये, ठीक है। तो इसमें आप ये लिख देंगे।